Hello students, lecture six start करते हैं, chapter ten class tenth science. तो बच्चों इस वीडियो में हम जो टॉपिक कवर करने वाले हैं वो है refraction, cause of refraction, effects of refraction, refractive index, bending of rays यानी how a light ray bends when it goes from one medium to another medium, and laws of refraction. बच्चों ये lecture सिक्स है। अगर आपको बाकी लेक्चर्स देखने हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में जाइए इस वीडियो के और वहाँ से हर वीडियो का एक पर्टिकुलर लिंक है, वहाँ पर आप क्लिक कीजिए और इस वीडियो को देख लीजिए। अगर आपको सीक्वेंस में वीडियोस देखनी है, lecture वन से सारी वीडियोस देखनी है, तो आपको playlist का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो जल्दी से स्टार्ट करते हैं बच्चों। refraction समझते हैं। refraction एक ऐसा फिनोमिनन है जिसको हमें बहुत अच्छे से यहाँ पर समझना है, राइट। तो refraction क्या है बच्चों? Refraction is the bending of light when it goes obliquely from one medium to another medium. यानी बच्चों जब एक लाइट रे एक मीडियम से, यानी मीडियम वन कह लेते हैं हम इसको, मीडियम वन से मीडियम टू में, यानी दूसरे मीडियम में एंटर करती है ऑब्लिकली। ऑब्लिकली का मतलब कि वो स्ट्रेट सीधा नहीं जा रही है नॉर्मली। अगर नॉर्मली रे, रे जाएगी तो वो बैंड नहीं होगी, वो सीधा चली जाएगी, चाहे मीडियम चेंज हो रहा हो चाहे ना हो रहा हो, राइट। तो इसलिए हमने कहा ऑब्लिकली। अभी धीरे धीरे हम समझ जाएंगे सारे कॉन्सेप्ट। तो देखिए यहाँ से एक लाइट ऑब्लिकली गई, राइट, जहां पर इसने इंटरफेस पे टकराई, यानी इंटरफेस मतलब दो मीडियम्स का जो बीच में एक लाइन होती है, एक प्लेन होता है, उसको हम बोलते हैं इंटरफेस स्टूडेंट्स, राइट। तो ये गई और इंटरफेस पर यहाँ पर जाकर इंसिडेंट करती है, इसको बोलते हैं पॉइंट ऑफ इंसिडेंस। और ये हो गई बच्चे इंसिडेंट रे, राइट, ये हो गई बच्चों इंसिडेंट रे। तो जब एक लाइट रे जाती है, अपना मीडियम चेंज करती है, तो अपने ओरिजिनल पाथ से, बच्चों ये इसका ओरिजिनल पाथ था लेकिन ये बैंड हो गई उससे, यानी उस पाथ पर ना जाकर ये समवेयर किसी और पाथ पर बैंड हो गई। तो इसी को बोलते हैं बच्चे refraction. और ऐसा होता है जब लाइट रे एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है। अभी क्यों होता है, कैसे होता है, ये सब समझेंगे, लेकिन पहले हम समझ रहे हैं refraction क्या है। सो refraction क्या है, जब एक लाइट रे जाती है ऑब्लिकली, है ना, एक मीडियम से दूसरे मीडियम में, तो अपना पाथ से बैंड हो जाती है, है ना, डिविएट हो जाती है, उसी डिविएशन को बोलते हैं refraction. अभी दूसरा केस देखिए आप। दूसरे केस में मैंने यहाँ पर एक नॉर्मल ड्रॉ कर देता हूँ, राइट, यहाँ पर भी पॉइंट ऑफ इंसिडेंस पर इंटरफेस के परपेंडिकुलर एक नॉर्मल ड्रॉ कर देता हूँ, है ना। अभी बताएंगे नॉर्मल ड्रॉ क्यों कर रहे हैं बच्चों। तो यहाँ पर भी देखिए कि इंसिडेंट रे गई, इसका ओरिजिनल पाथ ये था, इसको इसको जाना था, इस पाथ को जाना था, लेकिन ये इससे बैंड होकर इधर चली गई, राइट। सो दो पॉसिबिलिटी हैं कि अगर मैं इसको नॉर्मल बोलूं, ये हो गया एन वन और ये हो गया एन टू, एक नॉर्मल है मीडियम वन में, एक नॉर्मल है मीडियम टू में, राइट। ये हो गया एन वन, ये हो गया बच्चों एन टू। सो दो पॉसिबिलिटी हैं कि जब लाइट दूसरे मीडियम में जाएगी तो वो नॉर्मल अपने ओरिजिनल पाथ से नॉर्मल की तरफ बैंड हो गई, देखिए इस नॉर्मल की तरफ बैंड हो गई अपने ओरिजिनल पाथ से, या अपने ओरिजिनल पाथ से अवे टू नॉर्मल बैंड हो गई, यानी नॉर्मल से अवे बैंड हो गई।
तो बच्चों हमने नॉर्मल क्यों ड्रॉ किया, ये समझाने के लिए कि भाई लाइट किस तरह से बैंड होगी, यानी नॉर्मल की तरफ बैंड होगी अपने ओरिजिनल पाथ से या नॉर्मल से अवे बैंड होगी। ओके, और दूसरी बात कि जब भी हम एंगल ऑफ इंसिडेंस बताएँगे, यानी ये होगा एंगल ऑफ इंसिडेंस, ये भाई इंसिडेंट रे क्या एंगल बनाती है ऑब्लिकली, वो वहाँ पर इंटरफेस इंटर, इंटरसेक्ट करती है, ये इंसिडेंट करती है, राइट। जब ये इंटरफेस पे जाके इंसिडेंट करती है तो इसने किस एंगल पे आई है, तो हम बताते हैं नॉर्मल से। तो नॉर्मल से हम इस एंगल को बनाते हैं, इसको बोलते हैं एंगल ऑफ इंसिडेंस। क्या बनाते हैं बोल तो बोलो बच्चों, क्या बोलते हैं, angle of incidence, right students. और ये जो एंगल है ये हो गई रिफ्रैक्टेड रे, ओके, ये हो गई बच्चों रिफ्रैक्टेड रे। तो दूसरे मीडियम में रिफ्रैक्टेड रे ने नॉर्मल के साथ जो एंगल बना रखा है उसको हम बोलते हैं एंगल ऑफ refraction, यानी एंगल आर। तो एंगल आर है बच्चों यहाँ पर एंगल ऑफ refraction. तो आप ध्यान से देखें कि जब एक लाइट रे ऑब्लिकली एक मीडियम से दूसरे मीडियम में गई, वो बैंड हो गई। तो जब बैंड हुई तो यहाँ पर आपने देखा कि एंगल आई एंगल आर के इक्वल नहीं है। तो एंगल आर एंगल आई से छोटा भी हो सकता है, स्मॉलर भी हो सकता है और ग्रेटर भी हो सकता है। तो फर्स्ट वाले केस में angle I is greater than angle R. Okay students, I जो है वो ग्रेटर देन आर है। लेकिन दूसरे वाले में जो एंगल आर है, यानी रिफ्रैक्टेड रे ने नॉर्मल के साथ जो एंगल बनाया हुआ है वो एंगल आई से ग्रेटर है, angle R is greater than angle I. तो हम बोल सकते हैं कि यहाँ पर angle of refraction is greater than angle of incidence है, राइट स्टूडेंट्स। तो इस तरीके से हम एंगल्स बनाते हैं नॉर्मल के साथ। तो नॉर्मल बनाने के दो फायदे हैं। पहला फायदा कि तुम एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ refraction बता सकते हैं कि भाई लाइट कितना बैंड हुई है, किस एंगल से आई थी, कितना बैंड हो गई। दूसरा, हम ये बता सकते हैं कि लाइट किस तरीके से बैंड हुई है, नॉर्मल की तरफ बैंड हुई है या अवे टू नॉर्मल बैंड हुई है। ओके स्टूडेंट्स, तो यहाँ पर दो पॉसिबिलिटीज हैं, राइट, कि भाई ये नॉर्मल की तरफ बैंड हो सकती है और अवे टू नॉर्मल हो सकती है। अब ये कब होती है तो समझेंगे। अगर बच्चों रेयर टू डेंसर लाइट जा रही है, rarer medium टू डेंसर, यानी मीडियम दो तरह के होते हैं, एक रेयरर और एक डेंसर, है ना, ऑप्टिकली रेयरर और डेंसर। जैसे हमने कहा कि भाई एयर है और वाटर है, तो एयर और वाटर में कौन सा डेंस मीडियम है, तो वाटर एक डेंस मीडियम है, एयर एक rarer medium है। तो मान लीजिए लाइट रे एयर से जा रही थी वाटर के अंदर। Okay student, so it is going from rarer to denser, so it bends towards normal. ये वाटर के अंदर जाकर नॉर्मल की तरफ बैंड हो जाएगी क्योंकि वाटर डेंसर है एयर के कंपैरिजन में, राइट। अभी दूसरा समझते हैं, दूसरा केस। दूसरे केस में ये कहाँ से किधर जा रही है, डेंसर से रेयरर।
ओके, यानी वाटर से एयर की तरफ अगर लाइट रे जा रही है तो वो एयर के अंदर जब जाएगी तो वो नॉर्मल से अवे बैंड हो जाएगी, यानी when a light ray goes from denser to rarer it bends away from normal. Okay, in detail अभी हम प्रैक्टिस करेंगे आगे जाकर, ओके, समझेंगे। अभी तो हमें ये भी समझना है कि हम दो, अ, मीडियम्स को कैसे कंपेयर करेंगे, कौन सा डेंसर है कौन सा रेयरर है। तो बच्चों फिलहाल अभी हमने समझा कि व्हाट इज refraction, refraction क्या होता है। ओके स्टूडेंट्स, अभी कुछ कॉज की बात करेंगे कि बच्चों अगर हमसे पूछा जाए कि refraction का कॉज क्या होता है, तो refraction का कॉज है change in the speed of light when it goes from one medium to another medium. यानी जब लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में एंटर करती है तो उसकी स्पीड चेंज हो जाती है, राइट, उसकी स्पीड चेंज हो जाती है जिसकी वजह से वो बैंड हो जाती है अपने पाथ से। तो ये होगा कॉज, cause of refraction. अब बात करते हैं इफेक्ट्स की कि refraction के इफेक्ट्स क्या होते हैं। क्या आपने देखे हैं रियल लाइफ में refraction के इफेक्ट्स? बहुत सारे इफेक्ट्स आपने देखे हैं जिसमें से कि मैं दो यहाँ पर डिस्कस करने वाला हूं। The bottom of swimming pool appears higher, यानी आप देखेंगे कि जो स्विमिंग पूल होता है उसका जो बॉटम होता है वो हमें हायर नजर आता है, थोड़ा कम नजर आता है, लेकिन एक्चुअली वो बहुत ही गहरा होता है। यानी पूल, स्विमिंग पूल अगर बहुत गहरा है लेकिन हमें वो गहरा नहीं लगता है बच्चों। तो ध्यान दें, ये refraction का इफेक्ट है। समझते हैं कैसे। मान लीजिए हमने बॉटम में एक बॉल डाल दी, कलरफुल बॉल, तो कलरफुल बॉल से जो लाइट रे आएगी वो डेंसर में होती हुई इस तरीके से एयर में एंटर करेगी। तो जब बच्चे वो इंटर, इंटरफेस पर पहुंचेगी और इंटरफेस से दूसरे मीडियम में यानी एयर में आएगी तो बच्चे वो इस तरीके से बैंड हो जाएगी अवे फ्रॉम नॉर्मल। यानी उस रे को इस तरीके से आना चाहिए था लेकिन वो अवे फ्रॉम नॉर्मल बैंड हो गई, क्योंकि हमने अभी समझा कि when light go, uh, light goes from denser to rarer medium it bends away from normal. So हमारी आईज को क्या लगेगा कि बच्चे वो लाइट रेज, लाइट रे कहाँ से आ रही है, वो एस वन से आ रही है। एक्चुअल में बॉल है एस टू पोजिशन पर, लेकिन हमें लगेगा कि लाइट रे कहाँ से आ रही है, एस वन पर, एस वन से आ रही है। सो इस तरीके से हमें बॉल की एक एपरेंट पोजीशन नजर आएगी एस वन। तो अगर बॉल हमें हायर ऊपर नजर आई है, इसका मतलब बॉटम भी हमें ऊपर ही नजर आएगा, राइट। ये था एक एग्जाम्पल जो हमने बॉल के तरीके से समझा। तो जैसे बॉल से लाइट रेज अगर ऊपर आके बैंड हो गई अवे फ्रॉम नॉर्मल, इसी तरह जितनी भी रेज बॉटम से आती हैं वो इस तरीके से बैंड होती है, हमें लगता है कि बॉटम एस टू पोजिशन पर ना होकर एस वन पोजिशन पर है, इसीलिए हमें स्विमिंग पूल गहरा नहीं लगता है, थोड़ा सा उसका जो लेवल है वो ऊपर नजर आता है, थोड़ा सा अबव नजर आता है। तो मेक श्योर जब भी आप स्विमिंग पूल में जाएं पहले आप नोटिस कर लें, अच्छे से देख लें। ओके, स्विमिंग पूल को टॉप से देखें, राइट, क्योंकि जब टॉप से देखते हैं तो refraction यानी बेंडिंग नहीं होती है, होती है लेकिन क्योंकि लाइट बैंड होती है लेकिन इक्वली होती है हर डायरेक्शन में, तो लगता है कि बैंड नहीं हुई है, इसलिए हमने यहाँ पर बोला ऑब्लिकली, राइट। दूसरा केस समझते हैं बच्चों, cause of refraction का दूसरा केस समझते हैं, दूसरा एक सिचुएशन ले लेते हैं। आपने देखा होगा कि the pencil partially immerse in water appears to be bend at the interface of water and air. यानी अगर आप किसी वेजल में, ट्रांसपेरेंट वेजल में आप पानी ले लेते हैं और उसमें आप एक कोई पेंसिल डिप करते हैं, तो आप देखेंगे कि पेंसिल ऐसा लगेगा कि ब्रेक हो गई है, यानी वो बैंड हो गई है। सो ये इफेक्ट भी किसके कारण है? refraction के कारण है। समझते हैं कैसे? देखिए, पेंसिल की निब से रे आएगी और जैसे ही वो वाटर से एयर में एंटर करेगी तो वो नॉर्मल से अवे बैंड हो जाएगी और हमें लगेगा, हमारी आईज को लगेगा कि वो रे यहाँ से आ रही है। तो जहाँ से लगेगा वहाँ से आ रही है, वहीं पर हमें एक वर्चुअल पोजीशन नजर आती है पेंसिल की, राइट, और रियल पोजीशन हमें नजर नहीं आती क्योंकि वो रियल है। लेकिन जैसे ही हम एयर में से उसको देखते हैं तो हमें लगता है वो पेंसिल यहाँ पर है वाटर में, राइट, तो इसलिए हमें लगता है कि वो बैंड हो गई है। ओके स्टूडेंट्स, अब बात करते हैं refractive index की कि भाई refractive index क्या है, क्यों हम इसको पढ़ रहे हैं। तो बच्चों refractive index को पढ़ने का एक फायदा है कि refractive index के जरिए हम ये समझ सकते हैं बच्चों कि कौन सा मीडियम रेयरर है और कौन सा डेंसर है। तो मैंने स्टार्टिंग में यही लिखा है, it is a measure of optical density of a medium, right. यानी जिसका refractive index ज्यादा वो डेंसर, जिसका कम वो रेयरर। ओके स्टूडेंट्स, तो लेट्स से मैंने कहा कि भाई वाटर का refractive index बच्चों होता है 1.33 और एयर का हम मान लेते हैं 1 होता है, लेकिन वैसे 1 वैक्यूम का होता है, 1 एयर का होता है 1.00293। लेट्स से हमने मान लिया कि भाई वैक्यूम का refractive index है 1 और वाटर का है 1.33। तो भाई कौन सा मीडियम डेंसर हुआ? वाटर, क्योंकि वाटर का refractive index ज्यादा है, राइट। सो इस तरीके से अगर हमें refractive index पता लग जाए हर एक मीडियम के, तो हम बता सकेंगे कि कौन सा रेयरर है और कौन सा डेंसर है, और जब लाइट रे एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाएगी तो किस तरह बैंड होगी, हमारी प्रॉब्लम ही सोल्व हो जाएगी। ओके स्टूडेंट्स, अच्छा हम इसको डिफाइन कैसे करें कि refractive index को हमें डिफाइन करना है तो कैसे करें? तो बच्चों मान लेते हैं ये एक मीडियम है और इसका refractive index हमें बताना है। तो मान लिया इसका refractive index है एन, राइट। तो कैसे हम इसको डिफाइन करें? तो ratio of speed of light in vacuum to the speed of light in that medium whose refractive index is to be measured. समझे? यानी समझो कि इस मीडियम का refractive index किसके इक्वल होगा? Speed of light in vacuum यानी c upon speed of light in that medium, यानी उसी मीडियम में लाइट की स्पीड जिस मीडियम का हम refractive index निकाल रहे हैं, उनका रेशो कर दो, आपको उस मीडियम का refractive index मिल जाएगा। दोबारा समझिए, मान लीजिए ये हो गई लाइट की स्पीड वैक्यूम में, कितनी होती है बच्चों? Three into ten raise to power eight metre per second.
लेकिन हमें पता है जब लाइट एक मीडियम में जाती है दूसरे मीडियम में जाती है तो उसकी स्पीड चेंज हो जाती है। तो हमने कहा इस मीडियम में उसकी स्पीड हो गई v, राइट। तो इस मीडियम का refractive index होगा c अपॉन v, यानी उस मीडियम में उसकी स्पीड से डिवाइड कर दो speed of light in vacuum को। ओके, सो आपको उस मीडियम का refractive index मिल जाएगा। अब मान लीजिए आपको किसी मीडियम में लाइट की स्पीड पता है तो आप उस मीडियम का refractive index निकाल सकते हैं, या अगर आपको किसी मीडियम का refractive index पता है बच्चों तो आप उस मीडियम में लाइट की स्पीड निकाल सकते हैं। कैसे? V equals to C by N। तो अगर आपको n पता है, किसी मीडियम का refractive index पता है और लाइट की स्पीड आपको पता होती ही है थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड, तो यहाँ से आप उस मीडियम में लाइट की स्पीड निकाल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर c है speed of light in vacuum और v है speed of light in medium whose refractive index is n। Okay students, अब देखिए refractive index डायमंड का सबसे हाईएस्ट होता है, कितना होता है? 2.42। याद कर लीजिए, क्वेश्चन भी आ सकता है कि भाई सबसे ज्यादा refractive index किसका होता है बच्चों? डायमंड का होता है 2.42। refractive index वैक्यूम का सबसे कम होता है, 1 होता है बच्चों। तो यहीं से आप पता लगा सकते हैं कि सबसे ज्यादा स्पीड किसमें होती है लाइट की और सबसे कम किसमें होती है। तो सबसे स्लोअर स्पीड जो होती है बच्चों किसमें होती है? डायमंड में होती है, क्योंकि यहाँ पर आप देखेंगे v कम होगा अगर n ज्यादा होगा, तो n सबसे ज्यादा किसके लिए? डायमंड के लिए। तो v की वैल्यू सबसे कम किसके लिए होगी? डायमंड के लिए होगी, और सबसे ज्यादा वैक्यूम के लिए होगी। इसलिए कहते हैं कि वैक्यूम में लाइट की स्पीड सबसे ज्यादा होती है और मैक्सिमम होती है, maximum attainable speed in nature, right, three into ten की power eight metre per second. Okay students, now we will uh, understand how a light ray bends when it goes from one medium to another medium. So uh, let us say कि एक लाइट रे आती है इस डायरेक्शन में ऑब्लिकली, है ना, यहाँ पर आकर वो इंटरफेस पर इंसिडेंट करती है। मैं यहाँ पर एक नॉर्मल खींच लेता हूँ बच्चों, मैंने खींचा ये नॉर्मल, और ये हो गया बच्चों एंगल ऑफ इंसिडेंस। क्या हो गया बच्चों ये angle of incidence I, right. So ये देखिए आप रेयरर से डेंसर की तरफ जा रही है। तो बार बार अगर हम भूल जा रहे हैं कि भाई किस तरह बैंडिंग होगी, तो मैं आपको एक ट्रिक भी बता सकता हूँ। आप ये वर्ड याद रखें, टी डी आर ए। क्या याद रखेंगे बच्चों आप? टी डी आर ए। तो now light is going from denser medium to rarer medium. देखिए ऊपर रेयरर है नीचे डेंसर है, इसका मतलब N one is less than N two, यहाँ पर दिया हुआ है, है ना, कि अगर ऊपर वाले का refractive index कम है नीचे वाले का ज्यादा है तो वो रेयरर है, ये डेंसर है। तो light is going from rarer to denser. T D R A में देखिए रेयरर टू डेंसर, एरो लगाइए आर से डी की तरफ, रेयरर टू डेंसर, आगे क्या बचा, क्या है बच्चे आगे? टी, इसका मतलब टुवर्ड्स नॉर्मल, कि भाई इसका ओरिजिनल पाथ अगर ये है तो इस पाथ से ना जाकर ये नॉर्मल की तरफ बैंड हो जाएगी, और ये होगा एंगल ऑफ refraction. ध्यान से समझेंगे, ये था बच्चों इसका ओरिजिनल पाथ, रियल पाथ इसका ये था, लेकिन इसको ना जाकर नॉर्मल की तरफ बैंड हो गई। ओके, इस केस में आई जो है वो मैक्सिमम होगा, यानी ग्रेटर होगा आर से, राइट। तो टीडीआरए ने आपकी मदद की, rarer to denser. Next example लेते हैं, how a light ray bend when it goes from denser medium to rarer medium. इसका मतलब इस बार एन वन एन टू से ज़्यादा है। लेट से ऊपर वाटर है, नीचे एयर है। सो यहाँ पर अगेन मैं एक नॉर्मल खींच देता हूँ बच्चों। नॉर्मल से मुझे क्या पता चल जाता है, angle of incidence, right. So दूसरे मीडियम में जब ये एंटर करेगी, पहले मीडियम से दूसरे मीडियम में, तो वहां पर अगर ये रेयर डेंसर से रेयरर में जा रही है, इसका मतलब T D R A, denser से rarer, A away from normal, right, यानी अपने पाथ से ना जाकर नॉर्मल से अवे हो गई, और ये एंगल हो गया बच्चों आर और ये एंगल आई। इस केस में R is greater than I, right students. So when a light ray goes from denser medium to rarer medium, it bends away from normal and angle of refraction is greater than angle of incidence. Okay students, so इस तरीके से आप बार-बार प्रैक्टिस कीजिए, टीडीआरए की मदद से आप समझिए कि how a light ray bends actually, right students. अब बात करते हैं laws of refraction की। भाई ये डायरेक्ट भी आपसे पूछे जा सकते हैं, laws of refraction, state the laws of refraction. तो वन बाय वन समझेंगे, थ्री लॉज यहाँ पर होते हैं। ओके स्टूडेंट्स, पहला लॉ क्या कहता है? पहला लॉ कहता है बच्चों कि when light goes from one medium to another medium, its frequency and phase do not change but velocity and wavelength change. कि मान लीजिए ये मीडियम वन है और ये मीडियम टू है, लाइट रे जा रही है, तो ये हो गया इंटरफेस, राइट स्टूडेंट्स, ये हो गया इंटरफेस। तो भाई जब ये लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाएगी, इसकी फ्रीक्वेंसी और फेज चेंज नहीं होगा, लेकिन इसकी वेलोसिटी और वेवलेंथ चेंज हो जाएगी। पहला लॉ ये है, यानी यहाँ पर इसकी वेवलेंथ अगर लैम्डा वन है तो यहाँ पर लैम्डा टू हो जानी है। ओके स्टूडेंट, यहाँ पर वेलोसिटी अगर we one है, स्पीड we one है, तो यहाँ पर we to हो जानी है। ओके स्टूडेंट्स, लेकिन फ्रीक्वेंसी यहाँ पर भी न्यू है, यहाँ पर भी न्यू है, यानी कहीं कहीं पर एफ पे हम यूज करते हैं फ्रीक्वेंसी को, तो यहाँ पर भी एफ है और यहाँ पर भी एफ है। यहाँ पर इसका फेस फाई है तो यहाँ पर भी इसका फेस फाई है। तो ध्यान देंगे फर्स्ट लॉ में क्या बोला जा रहा है, फ्रीक्वेंसी और फेज चेंज नहीं होते हैं बच्चों जब लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है। ओके स्टूडेंट्स, सेकंड लॉ पढ़ते हैं। सेकंड लॉ क्या बोला जा रहा है? सेकंड लॉ बोला जा रहा है कि incident ray, refracted ray and normal to the interface of the two transparent medium at a point of incidence all lie in the same plane. देखिए मैंने एक प्लेन पर ही ये तीनों चीजें ड्रॉ की हैं, क्या? नॉर्मल, इंसिडेंट रे Normal, incident ray and refracted ray. देखिए एक प्लेन में ही मैंने इनको ड्रॉ कर दिया, इसका मतलब ये तीनों एक ही प्लेन में लाई करती हैं। सेकेंड लॉ में ये बोला जा रहा है कि भाई ये तीनों एक ही प्लेन में लाई करेंगी, राइट। थर्ड लॉ है स्नेल्स लॉ। थर्ड लॉ को बच्चों हम स्नेल्स लॉ भी कहते हैं, ओके, क्योंकि ये स्नेल्स ने ही दिया है, तो स्नेल ने ही हमें दिया है, स्नेल एक साइंटिस्ट थे, तो इसको हमने स्नेल्स लॉ भी बोल दिया। ओके स्टूडेंट्स, तो स्नेल्स लॉ क्या कहता है, थर्ड लॉ क्या कहता है refraction का? देखिए, when light ray goes from one medium to another, the product of refractive index and sine of angle of incidence refraction remains constant. यानी चाहे sine of angle of incidence हो या, या फिर refraction हो, वो कांस्टेंट रहता है। समझते हैं कैसे, क्या कांस्टेंट रहता है? प्रोडक्ट कांस्टेंट रहता है, किस किस का? refractive index का और sine of angle of refraction या sine of angle of incidence. समझते हैं क्या है इसका मतलब। इसका मतलब शॉर्ट में समझेंगे भाई, ये है एंगल ऑफ इंसिडेंस और ये है एंगल ऑफ refraction, और मान लीजिए इसका refractive index है N1 और दूसरे मीडियम का refractive index है N2। तो यहाँ पर बच्चों ये बोला जा रहा है कि मीडियम वन में अगर हम refractive index की मल्टीप्लाई यानी प्रोडक्ट करें साइन आई से, यानी sine of angle of incidence से, और दूसरे मीडियम में हम refractive index की प्रोडक्ट करें यानी मल्टीप्लाई करें साइन आर से, क्योंकि उस मीडियम में एंगल ऑफ refraction है, तो भाई ये कांस्टेंट रहेगा, है ना। इसका मतलब ये दोनों इक्वल हो जाएँगे। सिंपल सी बात है। इसका मतलब refractive index की मल्टीप्लाई आपने किससे की, साइन आई से, और यहाँ पर refractive index की मल्टीप्लाई की साइन आर से, तो इनकी वैल्यू कांस्टेंट रहेगी। तो इसका मतलब क्या हुआ बच्चों, इसका मतलब हुआ sine I upon sine R equals to N two upon N one. किसी किसी बुक में बच्चों कहीं कहीं पर यह भी लिखा होता है कि sine I upon sine R equal to constant. तो ये कांस्टेंट क्यों होता है ये हमने अभी समझा, क्योंकि N two upon N one होता है। अब जाहिर सी बात है इन दोनों मीडियम का refractive index चेंज नहीं होगा, जो होगा किसी पर्टिकुलर लाइट के लिए वही होगा N two upon N one, इसीलिए sine I upon sine R का रेशियो कांस्टेंट होता है। राइट स्टूडेंट्स, सो उम्मीद है आपको तीनों लॉज बहुत अच्छे से समझ में आ गए होंगे। स्नेल्स लॉ को यूज करके हम काफ़ी सारे क्वेश्चंस करते हैं जहां पर आपको आई की वैल्यू दी होगी, एन वन एन टू की वैल्यू दी होगी और आप आर की वैल्यू ऑब्टेन कर सकेंगे, राइट। यानी एंगल ऑफ refraction कितना होगा ये आप जान सकेंगे अगर आपको दो मीडियम का refractive index और एंगल ऑफ इंसिडेंस पता है। ओके स्टूडेंट्स, या फिर आप किसी मीडियम का refractive index भी जान सकेंगे अगर आपको एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ refraction और फर्स्ट मीडियम का refractive index पता है, राइट। सो इस तरीके से आप प्रॉब्लम्स करते हैं। उम्मीद है आपको सभी टॉपिक समझ में आए होंगे। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Okay students.